हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है अभिषेक और गाइस आज के इस वीडियो में यार फाइनली बात कर लेते हैं फ्लिपकार्ट की सेल के बारे में। तो भाई ये बिग सेविंग डे सेल यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है 23 जून यानी कि आज से, और चलने वाली है मतलब 27 जून तक ये चलने वाली है भाई। चार दिन है आपके पास भाई, जो खरीदना है आपको खरीद सकते हो। लेकिन भाई कौन कौन से स्मार्टफोन्स आपको परचेज करने हैं और किन स्मार्टफोन से आपको दूर रहना है, आज के इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं। क्योंकि भाई आप में से काफी लोग हो जो मेरे को कमेंट करके पूछते हो कि भाई realme 6 सेल पे नहीं आ रहा है, poco x2 नहीं मिल रहा है, और भाई मेरा पंद्रह हज़ार का बजट है, बीस हज़ार का बजट है, इसमें मैं बेस्ट फोन बताओ। तो भाई वो सारी आपके रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से मैं बताने वाला हूँ। सो भाई सबसे पहले मैं आपको बताया था ये जो सेल है चार दिन की जैसे मैंने बताया, और यहाँ पे सबसे पहले जो ऑफर है वो आपको H D F C cards पे देखने के लिए मिलेगा। अब ये क्रेडिट कार्ड पे है, ऑब्वियसली बैंक के कार्ड्स पे यहाँ पे मेंशन किया गया है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड्स के ऊपर है। सो गाइज यहाँ पे 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको दिया जाएगा। अब डिपेंडिंग कि आप स्मार्टफोन्स परचेस करते हो, कुछ और परचेस करते हो, उसका जो डिस्काउंट है वो यहाँ पे वेरी करता है गाइस कि कितना आपको मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर।
बट उससे पहले गाइज thank कर देते हैं हमारे स्पॉन्सर TopCashback को। TopCashback गाइज एक ऑनलाइन कैशबैक अर्निंग की वेबसाइट स्लैश ऐप है। अगर आप ऑनलाइन कुछ भी परचेस करते हो उस पर कैशबैक अर्न करना चाहते हो तो भाई ज़रूर इसको यूज़ करना। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। वहाँ पे गाइज आपको जस्ट जाना है। फॉर एग्जाम्पल आपको कुछ भी ऑनलाइन परचेज करना है, इनके पास 400 प्लस रिटेलर्स है, Amazon, Flipkart, Myntra etcetera. Just guys Flipkart पर जैसे मुझे जाना है तो मैं फ्लिपकार्ट यहाँ पे सर्च कर लूँगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे मैं चेक भी कर सकता हूँ कितना कितना कमीशन और मतलब परसेंटेज में मुझे यहाँ पे कैशबैक देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे कूपन्स भी हैं गाइज जो कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो ज़्यादा कैशबैक अर्न करने के लिए। फॉर एग्जांपल मैं फ्लिपकार्ट से यहाँ पे परचेज करना चाहता हूँ तो जस्ट गेट कैशबैक पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और जो भी मेरी यहाँ पर कैटेगरी होगी उसके परसेंटेज के हिसाब से मुझे यहाँ पर जो कैशबैक है वो मिल जाएगा। मैं बोट के ईयरफोन्स परचेज करना चाहता हूँ तो मैं गेट कैशबैक पे क्लिक करके इसको परचेज करूँगा और उसके बाद जैसे ही मेरा यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो जाता है, उसके बाद गाइज जैसे ही मेरे ऑर्डर का जो रिटर्न पीरियड है वो यहाँ पे ओवर हो जाता है, उसके बाद जो पूरा कमीशन होगा वो जो रिटेलर होगा वो TopCashback को दे देगा और TopCashback गाइज हमारे अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर देता है पूरा का पूरा कमीशन जो कि हमें कैशबैक के रूप में मिल जाता है। और गाइज उसको हम यहाँ पे विड्रॉ भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे मेथड हमारे पास हैं जैसे कि अमेजॉन पे, पेटीएम, NEFT, और इवन यहाँ पर कोई लिमिट भी नहीं है विड्रॉल की, तो पॉइंट वन रुपीज़ भी आप यहाँ पे विड्रॉ कर सकते हो। इनके पास गाइज यहाँ पे रेफर एंड अर्न का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप अपने फ्रेंड को रेफर करते हो तो तीन सौ रुपये तक कैशबैक आप अर्न कर सकते हो। जैसे ही आपका फ्रेंड यहाँ पे साइन अप और कैशबैक अर्न करता है तो आपको तीन सौ रुपये मिल जाएंगे। बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन स्लैश वेबसाइट है गाइज, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ज़रूर से भाई चेकआउट कर लेना।
सो गाइस सबसे पहले जो स्मार्टफोन यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको दिख जाएगा वीवो Z1X। अब गाइस ये स्मार्टफोन सही बताऊं तो आज के टाइम में रिकमेंड नहीं, रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप देखो एक तो एमोलेड डिस्प्ले मिल रही है, मैं मानता हूँ ठीक है एमोलेड डिस्प्ले है, अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो 712 आपको देखने के लिए मिलता है। ऊपर से इस फोन का जो प्राइस है वो 15K है। तो गाइस ये फोन इतना ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है, आप इसको परचेज मत करना आज के टाइम में, क्योंकि सिक्सटी फोर जी बी मिल रहा है वो भी पंद्रह हज़ार रुपये में।
तो बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी गाइज ये नहीं है। उसके बाद गाइज नार्जो टेन ए आपको दिखेगा रियलमी का, जो कि कमिंग सून दिखा रहा है। मुझे नहीं पता गाइज ये स्टॉक में क्यों नहीं लेके आते हैं स्मार्टफोन्स को, अभी भी सेल स्टार्ट हो चुकी है लेकिन ये स्टॉक में ही नहीं आ रहा है, देख सकते हो यहाँ पे। और गाइज सबसे बड़ी चीज़ ये है कि रियलमी जो सी थ्री है जो मेरे पास है ऑलरेडी, मैं इसकी वीडियोस बना चुका हूँ अपने चैनल के ऊपर, चेकआउट कर लेना। तो गाइज इसका प्राइस और नार्जो टेन ए का प्राइस, इन दोनों का प्राइस इन्होंने 9000 से स्टार्ट कर दिया है। बिल्कुल स्टूपिडिटी वाली चीजें कर रहे हैं रियलमी। सात हज़ार रुपये का मैंने परचेज करा था गाइस रियलमी सी थ्री को, अब वो नौ हज़ार रुपये का, यानी कि दो हज़ार रुपये उस पर बढ़ा चुके हैं ये। और नार्जो टेन भी उसी प्राइस में मिल रहा है। तो भाई इन दोनों फोन्स के अंदर जो डिफरेंस है सी थ्री और नार्जो टेन ए में, वो जैसे एक फिंगरप्रिंट स्कैनर और एक थर्ड कैमरे का डिफरेंस है जो कि आई थिंक मैक्रो कैमरा है। सो गाइस और कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, पर आपको अब यहाँ पे सी थ्री को नहीं लेना है, आपको नार्जो टेन ए लेना है, क्योंकि सेम प्राइस में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर इस फोन के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है, अगर बत्तीस जीबी लोगे तो। बाकी चौंसठ जीबी आपको दस हज़ार का मिल जाएगा, तो वो भी आप देख सकते हो अगर आपका बजट दस हज़ार के अंदर है। बाकी गाइस जी सेवेंटी वाला प्रोसेसर है, इसके अंदर मैं गेमिंग टेस्ट वगैरह मैंने किया था अपने चैनल के ऊपर, अनबॉक्सिंग वगैरह देख लेना। ठीक ठाक फोन है, कैमरा एवरेज से है, तो देख लेना प्राइस के हिसाब से डिसेंट फोन है। उसके बाद गाइस ओप्पो के कुछ फोन्स हैं, A series Y series, just आपको इग्नोर कर देनी है। ओप्पो की ए सीरीज और वीवो की वाई सीरीज बिल्कुल भी देखना तक नहीं है आपको, पाप है बिल्कुल देखना। उसके बाद गाइस यहाँ पे पोको का x2 आपको देखने के लिए मिल रहा है, जो कि टेम्परेरीली अनअवेलेबल मुझे दिखा रहा है। और एक स्मार्टफोन यहाँ पे सिक्सटी फोर जी वाला यहाँ पे नॉट डिलीवरेबल दिखा रहा है मुझे, यानी कि मेरे एरिया में अवेलेबल नहीं है। और साढ़े सत्रह हज़ार रुपये से मिलेगा। भाई कितना महंगा फ़ोन कर दिया है, डेढ़ हज़ार रुपये इसका प्राइस बढ़ा चुके हैं पोको वाले। और बेस वेरिएंट आपको इतने में मिलेगा और साढ़े अट्ठारह हज़ार रुपये का मिलेगा भाई सिक्स वन ट्वेंटी एट। तो देख सकते हो गाइस आपके एरिया में अवेलेबल है तो भाई इसको परचेस कर सकते हो। बीस हज़ार के अंदर मेरी रिकमेंडेशन है poco x2 काफ़ी कमाल का क्लियर डिवाइस है, कैमराज अच्छे हैं, प्रोसेसर सेवन थर्टी जी है, हीट भी नहीं होता है फ़ोन, और ओवरऑल एक बैलेंस फ़ोन है। मैं इसका बैटरी टेस्ट वगैरह सब कुछ अपने चैनल के ऊपर कर चुका हूँ, इसकी प्लेलिस्ट आप चेकआउट कर सकते हो पूरी डिटेल्स के लिए। और गाइज उसके बाद यहाँ पे दो स्मार्टफोन्स मेंशन किए गए हैं रेडमी के सीरीज के, एक तो K20 है, k20 pro है। तो गाइज K20 को तो सीधा आपको इग्नोर कर देना है। तो गाइज K20 को देखना मत यार, क्योंकि साढ़े बीस हज़ार रुपये ऑफर के बाद आपको पड़ेगा ये। यहाँ पे बाईस हज़ार से स्टार्ट होता है, सिक्सटी फोर जी वाला वेरिएंट, सेवन थर्टी प्रोसेसर है इसके अंदर, कुछ भी खास नहीं है, बस डिजाइन redmi k20 pro वाला आपको मिलता है। लेकिन गाइस जो K20 Pro आपको यहाँ पर मिलता है सिक्स वन ट्वेंटी एट, उसका प्राइस यहाँ पर डाउन हो गया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। कल ही इसका मैंने अपने चैनल पर रिव्यू किया है फुल इन डेप्थ ग्यारह महीने के यूजेस के बाद, तो वो देख लेना आप। और गाइस पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइस में अगर आप इसको लेते हो तो ठीक डिवाइस है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑफर वगैरह लगा दोगे एच डी एफ सी का इस पर, तो आपको और डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा, तब ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो जाएगा। लेकिन गाइस अभी ये यहाँ पे आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा है, जैसे ये स्टॉक में आता है तो भाई अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो कर सकते हो। देख सकते हो रेड वाला कलर यहाँ पे स्टॉक में है, तो काफ़ी बढ़िया फोन है, कर सकते हो। एक गाइस कमाल का फोन है रियलमी का x2 Pro, यहाँ पे छब्बीस हज़ार रुपये दिखा रहा है, क्योंकि इस पर गाइस चार हज़ार रुपये का एक्सचेंज बोनस और चल रहा है, यानी कि फोन तो एक्सचेंज करोगे उसकी वैल्यू मिलेगी जैसे पाँच सात हज़ार रुपये।
प्लस चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा और मिल जाएगा अगर आप फोन एक्सचेंज करते हो। फोर जी अगर आप परचेज करना चाहते हो उस पर डिस्काउंट वगैरह लगा के काफ़ी अच्छी आपको डील मिल जाएगी। अगर ये फोन गाइज आपको तेईस, चौबीस या पच्चीस हज़ार तक भी मिलता है ना एक्सचेंज करने के बाद, किलर डील है गाइज, ले सकते हो। 90 हर्ट्ज के display, AMOLED, stereo speaker, 64 megapixel camera, 55 watt की fast charging, Snapdragon 855 plus, killer deal है गाइज, ले सकते हो। लेकिन रेगुलर प्राइस पे मत लेना यार, थोड़ा सा कम में आप देख सकते हो। रियलमी एक्स को जस्ट इग्नोर कर देना, सोलह हज़ार रुपये में बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है। सो गाइज एक और कमाल का फोन है यार सैमसंग गैलेक्सी a80। ये फोन गाइज पैंतालीस हज़ार रुपये का लॉन्च हुआ था और आज के इस सेल में ये यहाँ पे आपको बाईस हज़ार रुपये में देखने के लिए मिल रहा है। इस फोन में स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि poco x2 वगैरह में आपको देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे बैटरी भी यार थोड़ी सी कम है, मतलब थर्टी सेवन हंड्रेड एम एच की बैटरी है। ये एक कॉन है इस फोन का, पच्चीस वॉट की चार्जिंग है, full H D plus AMOLED display आपको यहाँ पर मिलती है, सुपर एमोलेड वाली। और यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो अंडर डिस्प्ले मिलता है। इस फोन के जो मेन कॉर्नर है यार, वो इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है फर्स्ट जनरेशन वाला काफी ज्यादा स्लो है, बैटरी इसकी एवरेज है, जो इसका डिजाइन है वो काफी अच्छा है गाइस, रोटेट होकर कैमरा आगे की तरफ आता है, मतलब सेल्फी कैमरा फ्रंट में नहीं, पीछे वाला आगे घूम के आता है। और ओवरऑल गाइस दिखने में और बाकी सारी जो स्पेक्स है उसमें काफ़ी बढ़िया लगता है, लेकिन बैटरी एवरेज है, कैमरा में थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क मुझे लगता है। और इसका जो साइज़ है बहुत बड़ा फ़ोन है, 6.7 इंच का, ऊपर से काफ़ी मोटा या थिक फ़ोन है, ओवरऑल बल्कि लगता है ये फ़ोन। अगर आपको बड़े फ़ोन है पसंद है तो ले सकते हो। आईकू थ्री गाइस एक फ़ोन है, इस पर आपको प्रीपेड और एक्सचेंज पे एक्स्ट्रा दो हज़ार रुपये और ऑफ मिल जाएगा। तैंतीस हज़ार रुपये का ये फ़ोन है। अब यहाँ पे कई सारे वेरियंट्स है इसके, देख सकते हो आप। तो अभी यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये इन्होंने प्राइस बढ़ा दिया है I guess. So guys यहाँ पे देख लेना भाई, यहाँ पे डिस्काउंट वगैरह आपको मिल जाएगा। अगर एक्सचेंज वगैरह करके आपको इसकी प्राइस सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास पड़ रही है तो ले सकते हो। लेटेस्ट प्रोसेसर मिल रहा है, स्नैपड्रैगन 865 वगैरह सारी चीज़ें आपको एकदम फ्लैगशिप वाली देखने के लिए मिलेगी गाइस। कैमरास वगैरह भी ठीक ठाक है इस फोन के, मैंने इसको चेक किया था। 55 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, मैंने इसका स्पीड टेस्ट कंपैरिजन किया था k20 pro से, मेरे चैनल के ऊपर है, वो देख लेना। बाकी गाइस उसके बाद यहाँ पे मोटोरोला वन फ्यूजन है, जिसको मैं पहली सेल में परचेस करने वाला हूँ ट्वेंटी फोर्थ को, तो इसकी वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिलेगी। काफी ज़्यादा किलर डिवाइस है, सिक्स वन ट्वेंटी एट के साथ आता है। एक स्मार्टफोन अगर आप मुझसे पूछोगे सत्रह अठारह हज़ार रुपये की रेंज में तो मैं इसको रिकमेंड करूंगा, लेकिन मैं इसको पहले टेस्ट करना चाहूँगा अपने चैनल के ऊपर। तो पोको लेने से पहले भाई इसका आप वेट भी कर सकते हो, क्योंकि मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ, तब भी आपके पास तीन दिन बचेंगे आ, इस फ़ोन को परचेज करने के लिए। आईफोन ऐसी गाइज यहाँ पे जो प्राइस है रेगुलरली आपको पता है forty two thousand five hundred, discount वगैरह लगा के थर्टी एट नौ सौ का पड़ेगा। तो देख सकते हो भाई आईफोन वगैरह चाहिए तो इसकी बैटरी लाइफ बहुत ज़्यादा एवरेज है, प्रोसेसर कमाल का, कैमरास कमाल के, लेकिन भाई वही छोटी वाली पुरानी स्क्रीन मिलती है आपको। आईफोन सेवन प्लस को गाइज इग्नोर कर देना, पैंतीस हज़ार रुपये में। पिक्सल थ्री ए भी आपको नहीं लेना है, पिक्सल फोर ए बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है, और वन प्लस का जी या नॉर्ड फोन भी आ रहा है पच्चीस के आसपास भाई, तो उसका भी वेट कर सकते हो। बाकी गाइज रियलमी के कुछ यहाँ पे फ़ोन्स है, जैसे कि रियलमी का फाइव आई बिल्कुल भी नहीं देखना है आपको उस प्राइस के अंदर। सी थ्री गाइज मैंने जैसे बताया टेन ए ले लेना क्योंकि सेम प्राइस कर दिया दोनों ने बिल्कुल, क्योंकि ये चाहते थे कि इनका टेन ए बिके, इसलिए इन्होंने सी थ्री का प्राइस बढ़ा दिया है। सी टू भाई आज के डेट में परचेज नहीं करना है, साढ़े सात हज़ार रुपये में आपको रियलमी का एक्स टू गाइस अट्ठारह हज़ार रुपये में आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा फ़ोन है। इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, कैमरास काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, ग्लास बॉडी मैंने इसको भी यहाँ पर अपने चैनल पे कवर किया हुआ है, तो वीडियोज़ आप चेकआउट कर लेना प्लेलिस्ट के अंदर। बाकी गाइज उसके बाद नीचे चलते हैं, यहाँ पे Xiaomi का Mi Mix 2 एक फ़ोन मिल रहा है। इस फ़ोन के अंदर बिल्ड क्वालिटी को छोड़ के कुछ भी अच्छा नहीं है। एक डिस्प्ले आपको बेजल लेस देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आज के इस प्राइस सेगमेंट में ऑलमोस्ट फोन्स में मिल जाता है यार। तो पंद्रह हज़ार रुपये में स्नैपड्रैगन एट थर्टी फाइव काफ़ी पुराना प्रोसेसर है, मैं मानता हूँ। कैमराज वगैरह गाइज इसके एवरेज है, कुछ भी खास नहीं है इस फोन के अंदर, इसको भी इग्नोर कर देना। रेडमी 8 है, साढ़े नौ हज़ार रुपये में आपको बिल्कुल भी यहाँ पे देखना तक नहीं है भाई, इग्नोर कर देना इस फोन को। और गाइज उसके बाद यहाँ पे Realme X series series भी यहाँ पे लॉन्च होने वाली है ट्वेंटी फिफ्थ को, तो उसका भी आप वेट कर सकते हो। दो स्मार्टफोन्स यहाँ पे आ रहे हैं, एक तो रियलमी का एक्स थ्री है, एक्स थ्री सुपर जूम है। इसकी प्राइसिंग क्या होगी, पच्चीस से तीस के बीच में रहने वाले हैं दोनों फोन्स, तो देखते हैं भाई, इसका भी वेट कर सकते हो, नहीं तो जो आप स्मार्टफोन अभी परचेज करना चाहते हो अपने बजट के अकॉर्डिंग वो देख लेना जो मैंने आपको बताया। वीवो का नेक्स्ट बिल्कुल इग्नोर करना है, चौबीस हज़ार रुपये में इसके बारे में बात करना भी बेकार है अभी के टाइम में। आईफोन टेन एस भाई आईफोन देख रहे हो तो भाई आप देख सकते हो, आईफोन सेवन आपको नहीं लेना है। और यहाँ पे बात करते हैं सैमसंग के एस टेन लाइट की, देख सकते हो काफ़ी अच्छा फ़ोन था, काफ़ी अच्छे कैमरास थे, काफ़ी अच्छे डिस्प्ले और ओवरऑल एक बैलेंस फ़ोन था सैमसंग के ब्रांड को अगर आप देखते हो तो उस हिसाब से काफ़ी बढ़िया फ़ोन है, आप इसको देख सकते हो। आईफोन टेन आर गाइज काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है आज के टाइम में, तो उतना ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, बट हाँ आईफोन चाहिए आपको तो देख सकते हो, वही मैं बोलना चाहूँगा। मोटो एच प्लस तो आपको पता ही है लेना ही नहीं है। और उसके बाद यहाँ पे गैलेक्सी नोट टेन लाइट जो फ़ोन है गाइस वो भी मतलब एक्सपेंसिव है अड़तीस हज़ार रुपये का, क्योंकि प्रोसेसर यार वो वही नाइन एट वन जीरो है, तो एक्सिनोस प्रोसेसर्स आपको पता है अच्छे नहीं चलते हैं, तो ये नहीं देखना है आपको। R O G phone two by दो हज़ार रुपये प्राइस बढ़ चुका है, चालीस हज़ार रुपये का, रिकमेंडेड नहीं है क्योंकि आर ओ जी थ्री बहुत जल्द आने वाला है और आर ओ जी टू मेरे दोस्त के पास इतना अच्छा नहीं चलता भाई। आईफोन इलेवन सीरीज गाइज अगर आईफोन लेने हैं तो भाई प्राइस के तो कोई मैटर ही नहीं करता है, तो आप देख सकते हो डिस्काउंट वगैरह मिल जाएगा आपको एच डी एफ सी के वगैरह के ऊपर। उसके बाद गाइज यहाँ पे कुछ आ, कमाल के बेहतरीन फ़ोन्स हैं। एक तो इन्फिनिक्स का हॉट नाइन प्रो है, सीधा इग्नोर, हॉट नाइन को भी इग्नोर करना, जी एट पावर लाइट, ये सारे फ़ोन्स इग्नोर मार देना guys. Vivo Z one pro आपको चौदह हज़ार रुपये की प्राइस में बिल्कुल भी नहीं लेना है। रियलमी फाइव प्रो सिंपली मैं बोलता हूँ गाइज आपको देखना तक नहीं है, क्योंकि इसका जो सक्सेसर है realme 6 वो आपको चौदह हज़ार रुपये में मिलता है और ये आपको पंद्रह में मिल रहा है फाइव प्रो। जस्ट इग्नोर कर देना, जानबूझ के रियलमी वाले सिक्स को स्टॉक में नहीं लाते ताकि ये स्मार्टफोन उनका बिके और ज़्यादा प्रॉफिट वो कमाए। तो गाइज ये ध्यान रखना, जब भी स्टॉक में realme 6 है तो उसको परचेस करना है, फाइव प्रो को इग्नोर कर देना। पंद्रह हज़ार रुपये में realme 6 अच्छा फ़ोन है, वो देख सकते हो। मैंने इसका फुल रिव्यू भी किया अपने चैनल के ऊपर, कमियां क्या अच्छाइयाँ क्या सब बताइए मैंने आपको। ओप्पो की ए सीरीज मैंने जैसा बताया नहीं लेनी है। ए फिफ्टी आज के टाइम में सेंस नहीं बनता, बिल्कुल भी देखना तक नहीं है आपको। वाई नाइन प्राइम भाई बिल्कुल भी गलती से भी परचेज मत करना। ओप्पो एफ फिफ्टीन को भी इग्नोर करना है आपको। उसके बाद गाइज यही सैमसंग का A twenty one S give away वाला फ़ोन, जिसकी अभी यूट्यूब पे काफ़ी तारीफ चल रही है, सारे इन्फ्लुएंसर्स इसके बारे में ऐसे जम के तारीफ कर रहे हैं ना यार कि यही बेस्ट फ़ोन है अंडर सेवनटीन थाउजेंड। भाई देखना तक नहीं है इसको, देख लोगे ना तो पाप हो जाएगा आपको आपसे।
A fifty two ignore, Y series जैसे मैंने बताया सारी चीज़ें इग्नोर करना। ए थर्टी वन ये भी अगेन गिव वाला फ़ोन है भाई, बहुत यहाँ पे तारीफ चल रही है यूट्यूब के ऊपर, यूट्यूबर्स के थ्रू इसकी नहीं लेना है। सैमसंग का फ़ोन लेना है, मैं बताऊंगा कौन से लेना है, ये नहीं लेना, ए थर्टी वन मत लेना। ए फिफ्टी एस एक अच्छा फ़ोन है, साढ़े अठारह हज़ार रुपये की प्राइस में। अगर सैमसंग का फ़ोन चाहिए भाई परचेज कर सकते हो, काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और ए फिफ्टी वन देख सकते हो, अगर आपका पच्चीस हज़ार रुपये का बजट है, मेरे पास भी है ए फिफ्टी वन, मैंने इसकी वीडियोज़ भी बनाई हुई हैं। तो ये एक ए फिफ्टी एस आप देख सकते हो, एक एम थर्टी वन देख सकते हो गाइज आप, और एक आप एम ट्वेंटी वन देख सकते हो। तो सैमसंग के अंदर ये फ़ोन है भाई, A A twenty one S, A thirty one, और ये फालतू के फ़ोन्स को इग्नोर करना है यार, बिल्कुल भी देखना मत। और realme 6 जो है गाइज वो यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ से आपको मिल रहा है। मेरी एरिया में यहाँ पे डिलीवरी नहीं हो रही है और टेम्परेरी अनअवेलेबल भी दिखा रहा है कुछ फ़ोन्स, कुछ वेरिएंट्स। तो भाई बेस वेरिएंट यहाँ पे दिखा रहा है मुझे, आप देख चेक करके देखना आपके एरिया में दिखा रहा है कि नहीं। तो चौदह हज़ार रुपये में अच्छा फ़ोन है, देख सकते हो। रियलमी का सिक्स प्रो का इसमें हाईली रिकमेंडेड, हाईली रिकमेंड यहाँ पे नहीं करता हूँ, क्योंकि sixty four G B base variant से आता है, वो भी अट्ठारह हज़ार रुपये की प्राइस में भाई बहुत ज़्यादा प्राइस लगता है मुझे इस फ़ोन का। बाकी अगर आपको इसका फ्लैशी डिज़ाइन पसंद आता है, जो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, कैमराज नो डाउट गाइस काफ़ी अच्छे हैं और ओवरऑल एक बढ़िया फ़ोन है उस प्राइस के हिसाब से। तो इससे ज़्यादा मैं रिकमेंड करता हूँ रियलमी के एक्स टू को, पता नहीं क्यों पर मुझे वो ज़्यादा बेटर लगता है। realme 6 pro की डिस्प्ले उतनी ज़्यादा अच्छी भी नहीं है। नीचे गाइस कुछ ये पैनासोनिक, यू, यूरेखा वगैरह वाले फ़ोन है, इसको तो भाई देखना तक नहीं है, आपको देख लोगे तो पाप हो जाएगा आपसे। तो गाइस ये कुछ फ़ोन्स हैं। एक रेडमी का नोट एट है जो बारह हज़ार रुपये में आपको मिलता है भाई, उसको तो सीधा ही इग्नोर कर देना, देखना तक नहीं उस फ़ोन को। सैमसंग के कुछ पुराने फ़ोन है, जैसे कि सैमसंग का एम थर्टी वगैरह, ये बीस हज़ार रुपये का क्यों दिखा रहा है मुझे नहीं पता। लेकिन गाइज ये कुछ फ़ोन्स हैं। अब यहाँ पर जो प्राइस वाइज मैं आपको बताया था, जैसे कि पंद्रह हज़ार रुपये का अगर आपका प्राइस है तो गाइज आपको यहाँ पे परचेज करना है realme 6 जो कि चौदह हज़ार रुपये वाला बेस वेरिएंट है। Six one twenty eight I don't recommend that much. But guys यहाँ पे जो दस हज़ार से अंदर का बजट है तो नार्जो का टेन ए ले सकते हो, क्योंकि C three Narzo ten A दोनों सेम प्राइस पे कर दिया इन्होंने सेल्स बढ़ाने के लिए, अपने मतलब प्रॉफिट बढ़ाने के लिए, तो नार्जो का टेन ए ले लेना। बाकी नोट एट तो देखना मत, नोट एट प्रो एक स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन है गाइस, सोलह हज़ार रुपये की प्राइस में, उसको बिल्कुल भी आपको परचेज नहीं करना है। रेडमी का नोट नाइन प्रो और प्रो मैक्स ये दोनों सेल पे आने वाले हैं चौबीस पच्चीस तारीख या फिर तेईस चौबीस तारीख को लाइन से आएंगे एक दो एक एक दिन करके, तो उस सेल में आप ट्राई कर सकते हो। मिलता तो है नहीं भाई ये फ़ोन, अगर आपको मिल जाता है तो भाई आपकी किस्मत है, ले लेना, नहीं तो मैं कुछ कह नहीं सकता। Xiaomi वालों का भाई एड्स वगैरह सिचुएशन और ऊपर से स्टॉक्स वगैरह रखते नहीं है। सो गाइस ये मेन स्मार्टफोन्स हैं जो आपको यहाँ पे देख लेने हैं। सो गाइस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी इस वीडियो से कुछ भी हेल्प हुई है तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक करना, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है यार जिन जो मैंने स्मार्टफोन आपको लेने के लिए मना किया है, क्या आप उनमें से कोई स्मार्टफोन परचेज करने वाले थे, जरूर से बताना यार। और thank you so much guys, hundred के बहुत जल्दी होने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।